आप इस चैनल पे नहीं है तो सब्सक्राइब हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्ते दोस्तों, welcome to our channel. आज हमने लाए आप लोगों के लिए नया रेसिपी। आज हम बनाएंगे नया रेसिपी, किससे? लौकी से आज हम बनाएंगे नया रेसिपी। आइए दोस्तों बनाते हैं। आप लोग तो दही बैंगन तो खाए होंगे, लेकिन आज हम बनाएंगे नया रेसिपी लौकी से। आइए दोस्तों बनाते हैं और इसका मज़ा लेते हैं। आप लोगों ने दही बैंगन तो खाए होंगे, लेकिन आज हमने लाए हैं नया रेसिपी लौकी का नया रेसिपी आज हम बनाएंगे दही से। आइए दोस्तों बनाते हैं और इसका मज़ा लेते हैं। बहुत टेस्टी है दोस्तों, इसको सब खा सकते हैं, इसको सब लोग खा सकते हैं, इसमें कोई पाबंदी नहीं है। बहुत टेस्टी है दोस्तों, आप एक बार खा ले तो मज़ा आ जाएगा, इतना टेस्टी है दोस्तों। हमारे वीडियो को एक लाइक और शेयर कीजिए।
टेस्टी यमी दही लौकी बनाने के लिए हमें एक बर्तन चाहिए। बर्तन में हम मसाला बनाएंगे। मसाला बनाने के लिए हम यहाँ पर वन फोर्थ लाल मिर्ची पाउडर, वन फोर्थ पाव भाजी मसाला, वन फोर्थ आमचूर पाउडर। आप चाहे तो ज़्यादा ले सकते हैं। हम यहाँ पर ब्लैक पेपर वन फोर्थ ले रहे हैं, नमक स्वाद मुताबिक, हल्दी पाउडर वन फोर्थ ले रहे हैं, चाट मसाला वन फोर्थ ले रहे हैं। हमें ये सब मसाला चाहिए।
देखिए दोस्तों, हमने यहाँ सब मसाला लिए हैं। अब ये सब मसाला को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं ताकि सब घुल मिल जाए अच्छे से। इसी मसाला में हम लौकी को फ्राई करना है। लौकी को हमने यहाँ पर राउंड राउंड का शेप दिए है। आप लंबा बनाना चाहे तो लंबा बना सकते हैं। ऐसे मसाला को अच्छे से रगड़ के दोनों तरफ से, लौकी के दोनों तरफ से हमें लगाना है मसाला को। देखिए लग गया है। इसी तरह हम बाकी लौकी को भी मसाला लगा लेते हैं।
सब मसाला लौकी रेडी है। देखिए दोस्तों, मसाला लगाने के बाद कुछ इस तरह दिखता है लौकी।
राइस पेस्ट बनाने के लिए हमने यहाँ पर मसाला का बर्तन लिए हैं। उसी में हम यहाँ पर टू टेबलस्पून राइस फ्लोर लेंगे। राइस फ्लोर ले लिए। आप स्वाद के मुताबिक नमक,
टू टेबलस्पून curd लिए हैं। यहाँ पर हमने यहाँ पर घर का बना हुआ curd लिए हैं, आप चाहे तो बाज़ार का ले सकते हैं। अब ये सबको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। देखिए हमारा बन गया राइस पेस्ट। ये रहा हमारा मसाला लौकी। ये राइस पेस्ट में मसाला लौकी को इसी तरह लगा सकते हैं आप चाहे तो, लेकिन इसी तरह लगाने से मसाला सब चला जाता है, अच्छा नहीं लगता है। हमने थोड़ा डिफरेंट तरीके से बनाएंगे, आइए बनाते हैं।
एक पैन लेते हैं, पैन में टू टेबलस्पून ऑयल लेते हैं। अब ये ऑयल को अच्छे से स्प्रेड कर लेते हैं। तवा भी गर्म हो गया अच्छे से। अब मसाला लौकी को यहाँ पर फ्राई करेंगे।
धीमी आंच में सब मसाला लौकी को फ्राई करेंगे। ये रहा लास्ट का लौकी, हम राइस पेस्ट लगाए थे, इसी को भी फ्राई कर रहे हैं।
अब थोड़ा ऑयल स्प्रेड कर लेते हैं। उसी ऑयल को हम यहाँ पर थोड़ा स्प्रेड कर रहे हैं। अब इसको 10 मिनट तक हमें फ्राई करेंगे धीमी आंच में। और देखिए ये ये जो लगाए थे राइस पेस्ट इसी तरह लग जाता है पैन में या तावे में, इसीलिए हम इसी तरह नहीं बनाए हैं। ये रहा, देखिए अब इसको पलट देते हैं सब लौकी को यहाँ पर हम पलट देते हैं। लौकी सब पलटने के बाद कुछ इस तरह दिखता है। देखिए अब यहाँ पर थोड़ा ऑयल ले रहे हैं ताकि मसाला जो लगाए थे लौकी में लग ना जाए, इसलिए यहाँ पर थोड़ा ऑयल डालकर इसको पलट देते हैं। एक तरफ तो हो गया, अब इसका दूसरा तरफ फ्राई करना है। देखिए एक तरफ कुछ इस तरह दिखता है, अब उसका दूसरा साइड फ्राई करेंगे। अब यहाँ पर थोड़ा जो पेस्ट बनाए थे पहले इसी को डाल के अच्छे से लगा लेते हैं। सब लौकी में इसी तरह लगा लेते हैं। लौकी गर्म होने के बाद स्क्वीज हो जाता है, इसलिए अब यहाँ पर पेस्ट डालकर इसको स्ट्रॉन्ग बना रहे हैं। इसका डिफरेंट टेस्ट आएगा दोस्तों। अब पेस्ट लगाकर इसको फ्राई करना है। पेस्ट लगा लिए। पेस्ट को फ्राई करने के लिए अब यहाँ पर लौकी को पलट देते हैं। देखिए लौकी का दूसरा तरफ जो पेस्ट लगाए थे ये इस तरह दिखता है। अब बाकी को भी पलट देते हैं। पेस्ट लगाने के बाद इसको फ्राई कर लिए हैं, कुछ इस तरह दिखता है। अब इसको प्लेट में निकाल लेते हैं। देखिए दोस्तों कुछ इस तरह दिखता है मसाला लौकी पेस्ट वाला मस। देखिए दोस्तों लौकी को एक तरफ इस तरह दिखता है पेस्ट वाला, उसका दूसरा तरफ इस तरह दिखता है। देखिए आप इसको इसी तरह खा सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पर दही लौकी बनाने हैं। आप इसके लिए दही बनाते हैं। आइए दोस्तों बहुत सुंदर दिख रहा है ये। हमने दही एक कप लिए हैं। आप चाहे तो घर का बना हुआ दही ले सकते हैं, बाहर का भी यूज कर सकते हैं। यहाँ पर जीरे powder one tablespoon, sugar one tablespoon, लाल मिर्ची पाउडर वन फोर्थ टेबलस्पून लिए हैं। अब ये सबको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। देखिए हमारा मसाला दही रेडी है। अब इसके लिए छोंक बनाते हैं। पैन लिए हैं, पैन में वन टेबलस्पून ऑयल लिए हैं। आप सूखे मिर्ची को डाल दिए। अब यहाँ पर जीरे को डाल रहे हैं वन टेबलस्पून। आप चाहे तो इसके बाद हींग डाल सकते हैं, हमने यहाँ पर हींग नहीं डाले हैं। अब यहाँ पर करी पत्ते को डाल रहे हैं। अब ये सबको अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। देखिए छोंक रेडी है। अब इस छोंक को दही में डालेंगे।
देखिए दोस्तों, ये रहा हमारा कड़ी और ये रहा लौकी। अब इसको बनाएंगे दही लौकी। अब ये दही में लौकी को डिप करेंगे। आइए डिप कर लेते हैं सब लौकी को। ये मेरा एक्सपेरिमेंट किया गया रेसिपी है, मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। आप हमारे वीडियो को एक लाइक और शेयर कीजिए, नए रेसिपी को टेस्ट कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसे नए नए रेसिपी के लिए। मैंने इसको बनाई, सबको खिलाई, सबने बोले बहुत टेस्टी है। दोस्तों मैंने उस दिन तो वीडियो नहीं डाल पाई, इसलिए आज डाल रही हूँ। आप भी इसी तरह बनाइए और टेस्ट कीजिए और दही लौकी का मज़ा लीजिए दोस्तों। आइए सर्व करते हैं। मैं फ्लैश लाइट डाल के वीडियो बना रही हूँ, इसलिए आप लोगों को थोड़ा ऑयल दिख रहा होगा, लेकिन बहुत टेस्टी है और यमी भी।
आप लोगों को पता होगा फ्लैश लाइट में कम ऑयल भी ज़्यादा दिखता है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए नए नए रेसिपी के लिए। थैंक यू दोस्तों।
आप इस चैनल पे नए हैं तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, घंटी ज़रूर दबाएं ताकि पहला नोटिफिकेशन आपको मिले, और हमारे वीडियो को एक लाइक और शेयर कीजिए। हमारे वीडियो को एक लाइक और शेयर कीजिए। थैंक यू दोस्तों फॉर वॉचिंग।